Welcome back to our channel Placement Achiever. Guys, today we are going to learn a very important topic, time and work. Time and work placement के point of view से सबसे ज़्यादा important topics में से एक है। इसका exam weightage 1 to 2 marks का आता है। लेवल ऑफ डिफिकल्टी की बात करें तो बहुत ही ज़्यादा easy है और सबसे important है अप्रोच क्या रखें। प्लेसमेंट का एग्जाम होगा, उसमें सबसे इम्पोर्टेंट पिलर हमारा यही है कि क्वेश्चन को क्रैक कैसे करें और उसको कितना जल्दी क्रैक करें। स्पीड बहुत ज़्यादा मैटर करने वाली है। तो इसी स्पीड को देखते हुए हमें बेस्ट अप्रोच सेलेक्ट करनी है। उन बेस्ट अप्रोच में सबसे ज़्यादा यूज होने वाली एलसीएम मेथड है, फिर चेन रूल है और फिर लास्ट मेथड है option trial OT। LCM method में क्या होता है, बेसिक स्ट्रक्चर है time and work का। A can complete a work in 10 days, B can complete same piece of work in 5 days। और हमसे पूछ लिया जाता है find out the time required to complete the work by both of them। ये हमसे पूछा गया। ये एक बेसिक स्ट्रक्चर है time and work के क्वेश्चंस का। आपको जब भी ऐसे क्वेश्चंस मिले तो आपको स्ट्रक्चर क्या बनाना है, time of A is equal to 10 days। यहाँ पे टाइम की यूनिट डेज, आवर्स और मिनट्स भी हो सकती है। टाइम ऑफ बी हमारे पास है 5 डेज। अब हम इन दोनों का एलसीएम लेंगे। 10 और 5 का जो एलसीएम होगा वो होगा 10। LCM means least common multiple, जो 10 और 5 दोनों को डिवाइड कर सके उसमें, ठीक है। अब देखिए जो एलसीएम आया हमारा, ये एलसीएम हमेशा टोटल वर्क को रिप्रेजेंट करेगा, टोटल वर्क को रिप्रेजेंट करेगा। As we all know, time and work में एक यूनिवर्सल फॉर्मूला है, time equal to work upon capacity. यहाँ पे कैपेसिटी का मतलब सीधा सीधा सा है work done per unit time. Capacity का क्या मतलब है, work done per unit time. Unit time का यहाँ पे सीधा सिनेरियो यह है कि अगर डे दिया हो तो per unit day, per day, और मिनट्स दे रखे हो तो पर मिनट, और आवर्स दे रखे हो तो per hours. Okay guys, capacity means work done per unit time, ठीक है। अब यहाँ पे पर यूनिट टाइम, इसी कैपेसिटी को आप स्पीड की इक्विवेलेंट भी रख सकते हैं, इफिशियंसी की इक्विवेलेंट भी रख सकते हैं।
Is it okay? अब एलसीएम मेथड कैसे यूज करना है हमें? टाइम ऑफ ए हमारा 10 डेज है, टाइम ऑफ बी हमारा 5 डेज है, इनका हमने एलसीएम लिया, एलसीएम आ गया हमारा 10। ये जो एलसीएम है टोटल वर्क को रिप्रेजेंट करेगा। अब आप ये समझिए कि 10 वर्क अगर हमें कंप्लीट करना है उसके लिए 10 डेज लगे, it means capacity जो ए की कैपेसिटी है वो कितनी होगी, 1 होगी। ओके, 1 की कैपेसिटी से 10 डेज तक वर्क किया तो ये हमारा इंडिविजुअल टाइम को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है, और ये हमारा वर्क को रिप्रेजेंट करेगा, टोटल वर्क को, और ये कॉलम हमारा कैपेसिटी को रिप्रेजेंट करने वाला है, ठीक है। फिर सिमिलरली 5 डेज में 10 वर्क यूनिट कंप्लीट होते हैं तो कैपेसिटी ऑफ बी कितनी हो जाएगी, यहाँ पे सिंपली 10 डिवाइडेड बाय 5 यानी कि 2 की कैपेसिटी। तो यहाँ पे कैपेसिटी का क्या मतलब है, 1 unit work done by A in 1 day, 2 unit work done by B in 1 day, ठीक है। तो यहाँ पे कैपेसिटी, अब हमें सीधा सा पूछा है कि time of A plus B क्या होगा, तो यहाँ पे होगा वर्क अपॉन कैपेसिटी। देखो जिनका टाइम पूछा है कैपेसिटी में वही इन्वॉल्व होंगे, तो क्या टाइम दोनों का साथ मिला के पूछा है तो कैपेसिटी में दोनों साथ मिला के आएंगे, ए प्लस बी। तो here we can write work is equal to 10, capacity of A and B together 1 plus 2 which is 3. So we can say here time required to complete the work by A and B together is 10 by 3 days. This is improper fraction, so we can change it in mixed fraction, 3 1 by 3 days. Mostly exam में ऑप्शन में आपको मिक्स फ्रैक्शन ही मिलता है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शंस बहुत कम देखा गया है, ठीक है गाइस। तो यहाँ Dear Students, यहाँ पे आपको समझना होगा कि जो time and work है उसमें जो मेन कॉन्सेप्ट है वो एलसीएम मेथड है। एलसीएम मेथड हर उस चैप्टर में लगा सकते हो जहां पे 3 वेरिएबल्स हैं, एक वेरिएबल दूसरे वेरिएबल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, यानी कि अगर टाइम इंक्रीज होता है तो वर्क भी इंक्रीज होगा, टाइम डिक्रीज होता है तो वर्क भी डिक्रीज होगा कांस्टेंट कैपेसिटी में। सिमिलरली अगर वर्क कांस्टेंट है तो टाइम इंक्रीज होगा तो कैपेसिटी रिड्यूस होगी, और कैपेसिटी इंक्रीज होगी तो टाइम डिक्रीज होगा। यानी कि 3 वेरिएबल्स होने चाहिए, एक वेरिएबल दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होना चाहिए और एक वेरिएबल तीसरे वाले के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होना चाहिए। Is it okay guys? तो वहां पे हम एलसीएम मेथड लगाएंगे। Dear Students, हमारे क्वेश्चन करने का जो पैटर्न रहेगा, इनिशियली बेसिक लेवल, फिर लेवल 1, फिर लेवल 2, और लेवल 2 में हम exam oriented, full exam oriented questions देखेंगे। तो चलो आइए सीखें level 1। First question, A can complete a piece of work in 12 days. Here we can write A can complete in 12 days.
same piece of work by B in 15 days. B can complete the work in 15 days. इसी फॉर्मेट में आपको लिखना है, सेम स्ट्रक्चर फॉलो करना है इनिशियली, बाद में आप वर्बली भी कर सकते हैं इनको। C can complete in 10 days. ठीक है, now we have to take the LCM of this old data 12, 15 and 10। अब देखो एलसीएम निकालने का सबसे बेस्ट तरीका, एलसीएम निकालने का सबसे बेस्ट तरीका है कि आप हाईएस्ट पावर सेलेक्ट करें, highest power of every prime number. ठीक है, कैसे? जैसे हमने 12 को फैक्टराइज, हमें 12 कैसे दिखता है, 12 के फैक्टर्स होते हैं 4 into 3। फिर 15 के फैक्टर्स में हम देखें तो 5 into 3, ठीक है, और 10 के फैक्टर्स में हमें देखा जाए, 10 के फैक्टर्स होते हैं 5 into 2। ठीक है, अब यहाँ देखिए, सबसे पहले हम सबसे छोटे से स्टार्ट करें तो 2 की हाईएस्ट पावर यहाँ पे 2 दिखाई दे रही है, यानी कि 4। ठीक है, तो हमने 4 ले लिया। फिर 3 की हाईएस्ट पावर हमें 1 ही दिखाई दे रही है तो 3, और 5 की हाईएस्ट पावर भी 1 है, तो it means our answer is 4 into 3 into 5 which is equal to. तो यहाँ पे ये जो एलसीएम आया ये हमेशा टोटल वर्क को रिप्रेजेंट करने वाला है। ठीक, 60 यूनिट वर्क कंप्लीट करने के लिए 12 डेज लगते हैं। It means ए की जो कैपेसिटी होगी वो होगी 5। कैसे? Capacity equal to work upon time. Work 60 unit है और टाइम है हमारा 12 डेज। ठीक है, क्लियर। फिर बी की कैपेसिटी क्या होगी 60 यूनिट्स कंप्लीट करने के लिए, तो 4 की कैपेसिटी है। सेम है बी की capacity 60 divide by 10 6, 60 divide by 10 6 unit per day. ठीक है, तो यहाँ पे हम इसको सीधा ऐसा समझ सकते हैं कि 5 आम खाए 12 दिन तक खाए तो 60 मैंगोज हो गए टोटल। 4 ट्री प्लांट किए रेगुलर और 15 डेज तक किए तो 60 ट्रीज हो गए टोटल। ठीक है, आप इस वे में देख सकते हो। या 6 की स्पीड से कोई चलता है, ठीक है, तो 10 आवर्स तक चला तो वो 60 किलोमीटर। क्वेश्चन में बोला गया है कि time of A plus B plus C तीनों मिलकर काम कितने दिन में करेंगे। In how many days A plus A B C together complete the same piece of work. Work हमारा कितना है 60 और तीनों साथ करने हैं, तो तीनों साथ करने हैं तो कैपेसिटी जिनका टाइम पूछा है उन्हीं की कैपेसिटी इन्वॉल्व करनी है। तो 5 + 4 + 6 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 15। तो हमने 60 divide by 15 which is equal to 4। 4 days are required to complete the work by all of them. तो आंसर आ गया है हमारा 4 डेज।
ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Mukesh can do a work in 18 days. Mukesh can do a work in 18 days. Rajesh can complete it is Rajesh can complete in 24 days. Rajesh 24 days में करता है। If they start work together in how many days they can complete the work? अगर दोनों साथ काम करें, सबसे पहले तो यहाँ पे हमें इनका एलसीएम लेना, LCM of 18 and 24, LCM of 18 24। Same way में हमें क्या करना है, प्राइम फैक्टराइजेशन। ये हमें दिख रहा है 9 into 2 और ये हमें दिख रहा है 8 into 3। We can write 9 is square of 3, 8 is square of cube of 2। ठीक है, हमें हाईएस्ट पावर सेलेक्ट करनी है हर फैक्टर से। ठीक है, तो 2 की हाईएस्ट पावर यहाँ पे क्या अवेलेबल है, 2 to the power 3। 3 की हाईएस्ट पावर क्या अवेलेबल है, 3 टू the power 2। तो हमारा रिजल्ट आ जाएगा यहाँ पे 8 9 जा 72। एलसीएम क्या होगा, 72, जो हमारे टोटल वर्क को रिप्रेजेंट करेगा। टोटल वर्क यहाँ पे 72 है। 72 यूनिट वर्क कंप्लीट करने के लिए 18 डेज लगे। It means इसकी कैपेसिटी क्या होगी, 4 यूनिट पर डे। ठीक है, capacity of M 4 unit per day. Capacity of R यानी राजेश क्या हो जाएगा, 72 डिवाइडेड बाय 24 यानी कि 3 कैपेसिटी। अब इन्होंने बोला है कि दोनों मिलके काम कितने दिन में करेंगे। Now time of Rakesh and Mukesh together is work upon capacity of Rakesh and Mukesh together. Okay, work is here 72, capacity of Rakesh and Mukesh together is 7. So here we can write 10 7 ja 72 by 7. तो दोनों कंबाइंडली काम कितने दिन में कर लेंगे, 10 2 by 7 days में कर लेंगे। बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है, एलसीएम बहुत सिंपल है। ठीक है, आप इसको बहुत सहज तरीके से देख सकते हैं। A can complete a piece of work in 30 hours. A यहाँ पे 30 आवर्स में कंप्लीट कर रहा है, right. Same piece B can complete in 45 hours. 45 hours में बी can complete कर रहा है। तो हमारा एलसीएम क्या होगा, 90। 90 किसको रिप्रेजेंट करेगा, टोटल वर्क को। ठीक है, 90 कैसे, आप देखिए 30 और 45, ये आपको फैक्टराइज फॉर्म में दिख रहा होगा। ये दिख रहा है 2 into 3 into 5 और ये दिखाई दे रहा है 9 into 5। देखो हाईएस्ट पावर 9 है 3 की, हाईएस्ट पावर 5 की 1 है और 2 की 1 है, तो ये हो जाएगा 2 to the power 1 into 5 to the power 1 into 3 to the power 2, ठीक है। ये हो गया हमारा 90 एलसीएम, ठीक है। एलसीएम लेने के लिए हमेशा हम जो प्राइम नंबर्स होंगे, प्राइम फैक्टराइजेशन में जो आ रहे हैं उनका हाईएस्ट पावर लेंगे। तो यहाँ पे 90 यूनिट्स वर्क करने के लिए 30 आवर्स लगे, यानी कैपेसिटी हो गई ए की 3, बी की कैपेसिटी हो गई 2। अब पूछा है दोनों मिलके काम कितने दिन में करेंगे, तो time of A plus B is equal to work upon capacity of A plus B. Work यहाँ पे 90 है और A plus B की कैपेसिटी 5 है, तो ये हमारा आंसर सीधा, तो कितना हो जाएगा 18 डेज। तो दोनों साथ मिलकर, सॉरी 18 आवर्स, 18 आवर्स में दोनों मिलकर काम को कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, two friends can dig a well in 15 minutes and 20 minutes respectively. देखो टू फ्रेंड्स से मान लीजिए फर्स्ट है जो 15 मिनट्स लेता है, सेकंड फ्रेंड है वो लेता है 20 minute. In how much time they can dig the same kind of three wells if they work together. तो एलसीएम क्या हुआ हमारा, यहाँ पे थोड़ा सा चेंज है, में दिया है कि three wells if they work together, यानी कि पहले ये एक ही वेल को डिग कर रहे थे, अब ये थ्री वेल को, इसका मतलब यहाँ पे जो वर्क है वो 3 गुना हो जाएगा। तो एलसीएम क्या आएगा, 520 का एलसीएम हो गया 60, और 60 ये हो गया। इसको कंप्लीट करने के लिए क्या होगा, 4 की कैपेसिटी फर्स्ट को चाहिए और 3 की कैपेसिटी सेकंड को चाहिए। गया है time of first and second together to complete the thrice of that work. तो थ्राइस ऑफ that work, देखो 60 वर्क यूनिट है और अगर 60 वर्क यूनिट का थ्राइस करेंगे हम तो 60 इंटू 3, ओके, और डिवाइडेड बाय सेम 7, तो ये हो जाएगा 180 अपॉन 7। क्लियर? 180 अपॉन 7, तो हम इनको सीधा कैलकुलेट कर सकते हैं। 7 2 ज़ा 14 और 7 5 ज़ा 35 और 5 बाई 7 डेज। ओके गाइस, ठीक है। आप इसको ऐसा भी कर सकते थे, टाइम ऑफ वन वेल यानी कि 60 बाई 7 करके फिर वन वेल का टाइम इतना आ गया तो आप उसको 3 से मल्टीप्लाई करके भी सोल्व, एक ही बात हो जाती दोनों की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज दिया है मैंने, क्योंकि अभी तक के सारे क्वेश्चन सेम पैटर्न में आ रहे थे, थोड़ा सा पैटर्न चेंज किया है। A B C together can do a work in 8 days. A B C can do a work in 8 days. अब यहाँ पे तीनों ने कंबाइंडली 8 डेज में किया। If A and B can do in 10 days, अब A और B का सेपरेटली टाइम दिया हुआ है 20 डेज और B का हमें दिया है 30 डेज। आप सेम वही करें, एलसीएम ले लीजिए। एलसीएम यहाँ पे हो जाएगा हमारा 30, 20, 60 और 120। ठीक है, तो ABC को कितनी कैपेसिटी हो जाएगी, 120 divide by 8, 15, 20, 120 divide by 6, 120 divide by 20, 6 और 120 डिवाइड बाई 30, 4। ये कैपेसिटी ABC की टुगेदर हो जाएगी, ये कैपेसिटी बी ए अलोन और ये कैपेसिटी बी अलोन। ठीक है, अब इन्होंने पूछा है कि टाइम ऑफ सी, क्या पूछा है, टाइम ऑफ सी क्या होगा, तो work upon capacity of C. बस यहाँ एक स्पेशली आपको देखने को मिल रहा होगा कि कैपेसिटी ऑफ सी मेंशन नहीं है, लेकिन डायरेक्टली मेंशन नहीं है capacity of C, but indirectly हम निकाल सकते हैं। कैसे, capacity of A plus B plus C given है और उसमें से हम capacity of A plus B अगर निकालते हैं तो हमारे पास कैपेसिटी ऑफ सी रह जाती है। ठीक है, तो A plus B plus C की कैपेसिटी हमारे पास कितनी है, 15, और उसमें से A plus B की कैपेसिटी हमारे पास कितनी है, 6 प्लस 4 10। तो हमारे पास कैपेसिटी ऑफ सी क्या आ जाएगी, 5। अब सिंपली पुट करो फॉर्मूले में, वर्क हमारे पास 120 यूनिट है और कैपेसिटी ऑफ सी 5 है, तो 24 डेज हो गए। Dear Students, बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये क्वेश्चन बहुत इजी लग रहे होंगे जिनका एप्टीट्यूड थोड़ा सा ठीक ठाक है, तो आप पेशेंस रखिए क्योंकि मैं बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, अभी केवल बेसिक चल रहा है और फिर लेवल 2 जो देखेंगे उसमें बहुत हार्ड क्वेश्चंस दूंगा मैं। तो अगर आपको ये आता है तो पेशेंस रखिए नेक्स्ट लेवल के क्वेश्चंस के लिए। क्वेश्चंस में थोड़ा चेंज है, परसेंटेज और रेशियो, इनका इंट्रोडक्शन कैसे होता है time and work में, इन क्वेश्चंस के हिसाब से, इन क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग हम देखेंगे। यहाँ पे हमें एक कॉन्सेप्ट समझना नेसेसरी है, time equal to work upon capacity. जब वर्क कांस्टेंट हो तो टाइम जो है कैपेसिटी का उल्टा होता है।
यानी कि आप मान लीजिए हमें T1 और T2 कोई दो रेशियो दे रखे हैं, दो पर्सन के टाइम के रेशियो दे रखे हैं, तो उनकी कैपेसिटी का रेशियो जस्ट रिवर्स हो जाएगा। कैपेसिटी मीन्स कैपेसिटी 1 और कैपेसिटी 2। कैसे अभी देखेंगे। A takes 50% more time to complete a work than B. Time of A and B. A है जो B से 50% ज्यादा टाइम ले रहा है, तो यहाँ पे देखो जिससे कंपैरिजन हो रहा है उसको 100 करना है। Then B, B से कंपैरिजन हो रहा है तो B को हमने 100 लेट किया। 100 लेट करना बहुत ईजी होता है कैलकुलेशन के लिए, ठीक है। और उस पर 50% A ज्यादा लेता है, मतलब 50% मोर, it means 100 plus 50। तो ये टाइम का जो रेशियो हो गया 3:2, 50 से हमने कैंसिल किया, 3:2। Time of A and B is in ratio of 3:2। अब कैपेसिटी जस्ट रिवर्स हो जाएगा 2:3, क्योंकि वर्क कांस्टेंट है, ठीक है। अब इन्होंने बोला है if together they complete it in 18 days. देखो वर्क क्या होता है, वर्क होता है कैपेसिटी इनटू टाइम, और वो बोल रहे हैं और क्वेश्चन में दे रखा है कि कैपेसिटी हमारी 2 और 3 कंबाइंड कैपेसिटी कितनी हो गई 5, और टाइम इन्होंने कितना बोला है 18। तो टोटल वर्क यूनिट हम यहाँ पे 90 एज्यूम कर सकते हैं, ठीक है। अब सेम वे में हमें पूछा गया है कि बी अकेला उस काम को कितने दिन में कर सकता है, तो time of B is equal to work upon capacity of B. अब वर्क कितना है 90, कैपेसिटी कितनी है बी की, बी की कैपेसिटी है 3 यूनिट, है ना। तो 3 की कैपेसिटी से 90 वर्क करने के लिए कितने दिन लगेंगे, 30 days. This is our answer, this is our answer. Okay guys, next question, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। Shyam can work at thrice the speed than Naresh. As we all know, speed is equivalent to capacity. तो श्याम और नरेश इनके बीच में स्पीड का रेशियो दे रखा है। श्याम और नरेश कितना, Shyam can work at the thrice the speed than Naresh. मान लीजिए नरेश की स्पीड 1 है तो श्याम की 3 टाइम्स हो गई, ठीक है। जिससे कंपैरिजन करना है उसको बेस मानोगे, उसको 101 कुछ भी मान सकते हैं। मैं 100 कंसीडर करता तो भी 1:3 में ही आता, 0 0 कैंसिल आउट हो जाते हैं, ठीक है। If together they can complete a work in 32 days, तो दोनों की टुगेदर कैपेसिटी कितनी है, कैपेसिटी टुगेदर है इनकी 3 + 1 4 यूनिट पर डे।
तो वर्क होता है, work is equal to capacity into time. Capacity 4 given है, टाइम 32 डेज क्वेश्चन में है, तो इसको सिंप्लीफाई किया तो ये हो गया 128 डेज। क्वेश्चन पूछा है in how many days Naresh can complete alone, तो time of Naresh equal to work upon capacity of Naresh. Capacity of Naresh क्या हो जाएगी? कैपेसिटी ऑफ नरेश हो जाएगी 128 डिवाइडेड बाय नरेश की कैपेसिटी केवल 1 है, यानी कि हमारा आंसर क्या होगा, time required to complete the work by Naresh is equal to 128 days. Okay guys, question is based on ratio. Ratio between the time taken by A and B. Ratio of time in is given as 4:5. Certain work, here we can see work is constant. If together they can complete a work in 20 days, जब work constant होता तो capacity इनकी reciprocal होगी, तो 5 और 4 जस्ट रिवर्स कर दिया, ठीक है। सेम वे में इन्होंने बोला if together they can complete a work in 20 days, ठीक है, तो टोटल वर्क कितना हो जाएगा 20 डेज में टुगेदर दोनों की मिला के कैपेसिटी कितनी हो गई 9, 180 यूनिट्स वर्क टोटल वर्क हो जाएगा, ठीक है। In how many days A alone, ठीक है, time of A is asked which is equal to work upon capacity of A. So we can see here work is 180 here and capacity of A is 5 unit per day. It means we can cancel out 5 3 is 15 or 5 6 is 30. 36 days our answer. Okay guys, same ratio यहाँ पे एक चीज नोटिस करनी है हमें कि टाइम का रेसिप्रोकल होता है कैपेसिटी जब वर्क कांस्टेंट है। Okay guys, next question, a father can complete a work in that time which is equal to time taken to complete same work by his two son. देखो एक फादर है और उनके दो सन है, इनका जो रेशियो है दोनों का सेम है, टाइम का रेशियो 1:1 रेशियो, टाइम का रेशियो सेम है तो कैपेसिटी का रेशियो भी क्या हो जाएगा 1:1, ठीक है। If his one son can complete work in 3 hours, देखो सन 1 का जो टाइम दे रखा है 3 आवर्स और सन 2 का टाइम दे रखा है 6 आवर्स, ठीक है। एलसीएम ले लिया हमने, टोटल वर्क यूनिट हुई 6 और कैपेसिटी कितनी हुई 2 और 1। सन 1 की कैपेसिटी 2 और सन 2 की कैपेसिटी 1। Okay, लेकिन यहाँ देखो कंबाइंड कैपेसिटी सन 1 और सन 2 की है 3 यूनिट पर डे, ठीक है, 3 यूनिट्स पर डे, और यही कैपेसिटी फादर की बन जाएगी क्योंकि दोनों की कैपेसिटी क्या है, इक्वल है। That's why father और सन की जो कैपेसिटी है वो क्या हो जाएगी, 3:3। Then find in how many hours father can complete that work. देखो वर्क कितना है हमारे पास, वर्क हमेशा एलसीएम होता है, तो एलसीएम तो total time taken by the father is equal to work upon capacity of father which is equal to 6 upon 3. So our answer is 2 days. Okay dear students, यहाँ पे स्पेशली नोटिस करने वाली बात थी कि फादर और दोनों सन की कैपेसिटी कंबाइंडली इक्वल इक्वल दी हुई है, तो सन की कैपेसिटी हमने 3 यूनिट्स निकाली तो फादर भी 3 यूनिट्स हो जाएगा क्योंकि कैपेसिटी इक्वल गिवन है। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन है A and B can complete a work in 20 days and 25 days. देखो ए और बी है जो वर्क कंप्लीट करते हैं 20 डेज में और 25 डेज में। एलसीएम कितना हो जाएगा, सीधा एलसीएम यहाँ पे हम देखें तो 25 और 20 का एलसीएम होगा 100, 25 ज़ा 100, 25 4 ज़ा 100, ठीक है। ये कैपेसिटी ए की हुई और ये कैपेसिटी हुई बी की, ठीक है। कैपेसिटी कैसे निकाली, 100 डिवाइडेड बाई 20 और 100 डिवाइडेड बाई 25, ठीक है guys. They both start working together but A left in 3 days before the completion. देखो समझो, मान लीजिए दोनों ने यहाँ से, ये वर्क है, दोनों ने यहाँ से वर्क स्टार्ट किया, ठीक है। मान लीजिए इतनी बड़ी दीवार बनानी थी और दोनों ने वर्क स्टार्ट किया और यहाँ पे वर्क कंप्लीट हो जाता, लेकिन उसके 3 डेज बिफोर, ये 3 डेज का टाइम है, उसके 3 डेज बिफोर कौन चला गया, ए लेफ्ट, ए चला गया। तो लास्ट के 3 डेज में काम किन्होंने किया, बी ने किया, और बी ने 3 डेज में काम किया, थर्ड डे वर्क जैसे फिनिश हुआ 100 यूनिट कंप्लीट हो गई। It means in 3 days में बी ने काम किया है और बी की कैपेसिटी कितनी है, बी की कैपेसिटी है 4 और 4 की कैपेसिटी से 3 डेज तक वर्क किया, यानी कि 12 यूनिट्स हुई। तो बी ने 3 डेज में 12 यूनिट कंप्लीट किया और 100 कंप्लीट होगी। It means पहले कितना हुआ होगा, पहले हुआ होगा 100 माइनस 12, यानी कि 88 वर्क यूनिट्स कंप्लीट होगी। 88 यूनिट्स वर्क कंप्लीट हुआ पहले ए और बी ने जब साथ काम किया। अब इन्होंने पूछा है कि in how many days work was done? तो कितने दिनों में टोटल काम हुआ? तो सबसे पहले ये देखो कि 88 वर्क कंप्लीट करने में उनको कितना दिन लगा। Time of A plus B is equal to work, work here, यहाँ पे 88 वर्क लिखना है क्योंकि पूरा 100 वर्क नहीं ले सकते क्योंकि लास्ट का काम तो B ने कंप्लीट किया है। That's why यहाँ पे 88 वर्क लिया हमने, और कैपेसिटी 88 करने के लिए दोनों की लगेगी क्योंकि दोनों ही साथ में किया है, तो 9 की कैपेसिटी से, तो ये हो जाएगा 9 9 जाए 81, 7/9 डेज। अब क्वेश्चन हमारा है कि होल वर्क कंप्लीट होने में कितना टाइम लगा, तो देखो 9 डेज तो ये लगे, प्लस 3 डेज लास्ट में बी ने लिए, ठीक है, तो टोटल टाइम हो जाएगा हमारा 9 + 3 12, 7/9 डेज। अच्छा क्वेश्चन है, वापिस देखिए, ए ने 20 डेज में कंप्लीट किया, बी ने 25 डेज में कंप्लीट किया। एलसीएम लिया हमने 100 हो गया, तो एलसीएम लेने के बाद में ए की capacity 5 units work per day I और बी की 4 यूनिट्स वर्क पर डे I, ठीक है। अब क्वेश्चन में गिवन है कि बी ने वर्क कंप्लीट होने के 3 डेज बिफोर बी ने ही काम किया, क्योंकि बी ए लेफ्ट करके चला गया 3 दिन पहले। It means last के 3 डेज बी ने ही किया होगा, ए तो चला गया, और बी जैसे ही लास्ट के 3 डे वर्क कंप्लीट करता है 100 यूनिट हो जाता है। तो बी की capacity as we all know 4 है यहाँ पे, और 4 को 3 डेज से हमने कैपेसिटी इनटू टाइम क्या होता है वर्क, यानी कि 12 वर्क जो है 12 यूनिट्स वर्क है वो बी ने काम किया है, तो पहले कितना हुआ होगा 18 हुआ होगा, 100 माइनस 12, ठीक है। अब 18 किसने किया, दोनों ने मिलके किया था 18, तो 5 + 9, 5 + 4 9 की कैपेसिटी से दोनों ने मिलके किया, तो ये हो गया हमारा ए और बी ने कितना किया। अब टोटल टाइम पूछा है पूरे वर्क को करने के लिए, तो टोटल टाइम फर्स्ट वाला पार्ट ए और बी टुगेदर और लास्ट में बी ने जो अकेले किया वो दोनों को ऐड कर देंगे, तो टोटल टाइम लगा 12 7/9 डेज। कोई भी कमेंट्स हो, सजेशंस हो कि सर इस लेवल के क्वेश्चंस कराओ, इस टाइप के क्वेश्चंस कराओ, तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। I hope ये लेसन आपको समझ में आया होगा और नेक्स्ट लेक्चर में हम इसका एडवांस लेवल सीखने वाले हैं, ठीक है। तो आप जिनको ये बेसिक कॉन्सेप्ट्स आते हैं वो पेशेंस रखिए और बने रहिए, कीप वॉचिंग, कीप लर्निंग। जय हिंद, जय भारत।